और हमारे साथ स्टूडियो में दो महमान भी मौजुद हैं जिन से आपका पारिच्रे करा देते हैं तिर लोग दीपानी कॉंग्रस प्रवक्ता हैं और पंकश पाठक वरिश पत्रकार हैं आप दो उनों का बहुत स्वागत है डिनन में और हमारे साथ फोन लाइन बे केके श्री वास्तव भी जुड़े हैं सबसे पहले शुरुआद में पूर विधायक बीज़ेपी केके श्री वास्तव जी आप से करना चाहूंगी आज विधान सभा की कारेवाही शुरू हुई आज उस पजट सत्र का आगाज हुआ और अब 26 म मार्च्वियानी की दस दिन के लिए स्थाकित भी कर दी गई है जिसमें कोरोना का हवाला दिया गया है क्या कुछ कहने आपका मेरा कहना है ये जो आज की कारवाई भी है इस पीकर जी ने ये रिश्य परूसे लोक्तंत्र की हट्ट्या करने जैसा एक कदम उठाया है मुख्मंत्री महामहिम राज़पाल के आदेश की एक तरफ अफ़लना करते हैं उनको कहा गया कि आपकी सरकार अजबत में लिखकर के मानी महामहिम ने उनको कहा कि आप 16 तारिकों फ्लो टेस्ट वाने विश्वाद मतासित करें आज यह सरकार को इंजर्डिसेंट करते हैं मानीय राज्यपाद इस्टीकर का केबल काम वां आई सूचि जो बनती है शरकार जी तरोसे विर्शा विदान सबक के अंतर उसको संचालन करना होता है कर एंघ कर आज हुआ है इडवाइशरी नारें रिंद्रमोंगी की अंप्रेंड Most ऐस कमwhat सबेतेangen करने की अदुन करने की पोड़ी परकाहन है ने शुको रहा है यह कुल मिलागर के ठीक लही हुआ मध्यप्रदेश के अभी तक लियर नहीं हुई मैं तिर लोग जी आपके पास आना चाहूंगी साफ तौर पर बीचपी के पूर्व विधायक केकि श्रीवास्तव जी ने आरूप लगाया कॉंग्रस पर की राजयपाल ने लोग तंत्र क हद्द्या के है क्या कुछ कहेंगा अपर देखिए मध्यप्रदेश में जबसे भारतियंता पार्टे की सरकार बेदखल हुई है तब से वो सत्ता पाने के लिए तडफ रही है उसी का एक यह रा कि वो हमारी सरकार को गिरा कर अस्तिर करना चाहते हैं लेकिन हमारी सरकार के पास पूर्ण बहुमत होने के बावजूद हमने इनको चार बार फ्लोर टेश्ट पे अपना बहुमत साबित किया है चाहे वो अद्श का चुना हो पाद्श का चुना हो या निमको पर भी तो इस समय सवाल उड़ता है कि अगर हमारी सरकार अल्पमत में है तो आप अविश्वास प्रिस्ताव लेकर आईए हम उसका मुकामला करेंगे हम बहुमत साबित करके दिखाएंगे बहुत की बात की बाता है तो आप इस स्वास प्रिस्टिया होगा प्रफिया निकिजों क्यों है कि परिसकिया मंत्री पूंध कि ऐसी आप मैं फ्लोटर्स को तयार हो। वो इसके कि पुछ में आते हैं, वैसे को तैयार हो। लिए लिए प्रोटर गुझाइन इनकी जबत सब्सक्राइब वाने के दो क्यों है। नो आप इसकष्ट हमै आप परिश्टाप्रों इसक लिए डि फ्लो टेस्ट की स्थिति कल से संच्वे बर्ग सस्पेंस था इस पर की फ्लो टेस्ट होगा या नहीं होगा जब दान सब के कारेवाही में आपके पास आना चाहूंगे पंकच पाथा ज्वी कि तुस तरह से जब कल राजेपाल ने निर्देश उदेवे सीन कमलनाथ को पत्र निकर उन्होंने कहा था कि कारेवाही के दोरान जब फ्लो टेस्ट होगा तो फ्लो टेस्ट को किसी भी तरह से ना निलंबित किया जाएगा ना किसी तरह का विलंबन होगा लेकिन अब कारेवाही स्थागित हो गई यानि कि आज फ्लो टेस्ट नहीं होगा जब तो कमलनांथ के पत्र का जवाब दिया और यह जवाब उनोंने तब दिया जब इस पीकर ने सारे विदायकों छे विदायकों के इस्तीफे जो मन्त्री थे परखास्ट हो चुके थे उन Q ने भी वाइस बिदायकों को भी जो है पत्र लिखे गए राजजापाल को भी लिखह गए है। तो उसके बाद ये जो पत्र कल राजजापाल ने मुख्मressive को लिखा था उसमें साफ शबढंग में और बहुत ही कड़े शबदों में पस्पश शबढ़ों में ये निर्देश दिये गए थे क्योंकि ये सरकार राजिपाल की सरकार है और उन्होंने अपनी सरकार को ये निर्देश दिया था वे सम्विधान के रक्षक हैं कि आप फ्लो टेस्ट कराए और उसमें फ्लो टेस्ट कराने के लिए उन्होंने सारी चीजें सपष्ट कर दी थी कि क्या होना है कल हाउस में और क ये तर्क दिया जा रहा है कि कार्यमंत्रना समीती में ये तर्क किया गया था ये बहुत ही थोथा तर्क है इसमें कोई दम नहीं है कार्यमंत्रना समीती में जो निर्णय होता है वो कोई ब्रह्मवाक्य नहीं है कि उसको बदला नहीं जा सकता वो सब बदला जा सकता है बताई मुझे अब विदायकों के बीच ये जब अनुपचारेक静ा सीम इनुइ चर््चा की ले良ुक्ल साथार। बचैँन्मध हstoneरी और विदायकों के बीट विविदायकों के बीच जब अनुपचारीक CCM पानिंचेँन्मध के बीत बेड़ regressionि दोा हूरा हैं? तो यह बात उसी वक्त कल दिन में बाहर आ रही थी कि कोरोना वारेस का आधार बनाकर कल विधान सभा इस्थिकित कर दी जाएगी यह कल सपष्ट हो गया था यह जो गटना क्रम है यह तो एक फार्मिटी है जो पूरी हुई है आज और यह पूरा ड्रामा आज पूरा होना था जिसको लेकर बड़ा बवंडर मचाया गया और यह कल ही सको मानुता के आज कुछ नहीं होना है और देख लिए अब जो भी चीज़ें तय होंगी अब वो सिर्फ 26 मार्च को तय होंगी क्योंकि देखिए जो विधायक नहीं है 26 मार्च को तो विधायकों को आना ही क्योंकि आज सारे जो विरायत सभा के लिए नामांकन जो अभी तक हुआ है 13 तारीक 13 मार्च तक जो नामांकन पत्र दाखिल किये गए हैं दोनों पार्टियों द्वारा उनका आज जो है उनकी जांच हो जाएगी आज 16 मार्च है 18 तारीक को नाम वापसी की आत्की तारीक ह को कि तरुष क्लिए यृथ है तो इस बार तो आवश्यक है इस बार तो मिद्दान होना ही है उम्हड चुनाव होना एं राध्या नारीक तो सारी चीजें जो है सरकार का भविश्वी जो है वो 26 मार्च देखिए तीसरा सांसद जिसका प्यूनके आएगा संकार उसकी होगी शुरू होगी तो ये चीज पूरी स्थिती क्लियर हो जाएगे लेकिन क्या कुछ लगता है पंकज्रे के ये क्या प्री प्लान था क्योंकि जुस तरह से कल ही स्पष्ट हो गया था कहीं ना कहीं फिर भी एक सस्पेंस बरकरार था और आज उस था कितो के बिगए होना कारिवाही का देखिए ये बात इसपष्ट है कि राज जीपाल अपनी सरकार को निर्देश दे सकते हैं सला दे सकते हैं लेकिन ये कोई आवश्यक माहिए कि स्पीकर या मुख्यमंत्री एकिए झात के Silva कि और मुझको नहीं लगता कि उनके लिए ये सारी चीजें बाध्यकारी होती हैं। अब ये हिंदुस्तान के टियास में ऐसी घटना कोई पहली बार नहीं हुई है। मत्वर्देश के टियास में तो पहली बार हुई ये घटना इस प्रकार की। लेकिन ये हमारे कानून में ये सब प्रावधान इसपष्ट होना चाहिए कि जब भी ऐसी सिती बने तो मैं सोचता हूँ कि राजजपाल की भूमिका या स्पिकर की भूमिका या प्रमुक सचियू की विदान सभा की जो भूमिका है। हुष्पें इस् पुष्ट हो जाए कि क्या होना है हर राज्य में हर बार in kis राज्ज में ऐसा संवेदानिक संकत्त क्यों घड़ा होना चाहिए और क्यों सुप्रीम कोट drive पे जाना चाहिए ये जो है हमारे देश की जो संसिदी व्यवस्था है जो न्याई की व्यवस्था है उसका ये लेकुना है कि हम ये सारे क्यों प्रावदान ऐसे खुले छोड़ के रखते हैं कि ये गलिया हम निकाल के रखते हैं ये गलिया बंद की जाएं और हमेशा की तरह ऐसी व्यवस्था की जाए कानून में अगर बदलने की जरुवत है अगर नहीं बदल रहे इसका मतलब यह है कि हम सलस्थी प्रजातंत के साथ नियाए नहीं कर रहे हैं बिल्कुल केकेश्वी रस्तर जी मैं आपके पास आना चाहूंगी जो विधान सभा की कारेवाही शुरू नहीं हुई थी तो इस द्वारान वो सीम कमलनाथ राज्यपाल से मुलाकात की थी तो सीम कमलनाथ का भी एक बयान भी सामने आया था कि फ्लो टेस्ट होगा लेकिन उस कमलाच जी कोई सत्य बोलने वाले नेता तो है नहीं पत्थर की लकीर भी नहीं है वो बंदत कह रहे हैं वो खुलकर के कह रहे हैं तभी टीवी न्यू चैनल पर के हम अपनी मर्जी से आए हैं 22 लोगों के एक साथ इस्तीफे पहुँचे हैं बिदान सभा जग्ष के पास औ पर फर जबाच बंदत की बादेवान के उन्होंने कहां मैं मध्यप्रदेश की धर्दी पर आम लोग सब आना चाहते हैं सब जिदाइक इनके कॉंग्रीस की सरकार पर मध्यप्रदेश की सरकार पर भरोसा नहीं है के इंडरी सुरक्षा पल हमें मुहिया करा जाए तो केंड केकिश्वी वस्तर जी अभी भी विधान सभा के अंदर जो बीजपी विधायक है वो डेरा जमा कर बैठे हुए हैं लगतार मांग कर रहे हैं फ्लो टेस्ट को लेकर और भी कई चप्षाय कर रहे हैं तो क्या कुछ लगते हैं आप आगे बीजपी क्या करेगी चलावा जो हुआ है मध्यप्रदेश की सभा साथ करों जंतां के साथ सदन के साथ लोगों के साथ कि यह अचानक से और कोरोना का बहाना बना करके जो अभी हमारे मानले पच्रकार जी बैठे हैं उन्होंने जो कानों इस पास का बहुत बड़ी बड़ी संधीड़ी के साथ सब्सक्राइब करना करने के बाद राजपाल महोद और जहां भी लगेगा हम इनको ऐसे ही अल्ब मत की सरकार चलाने नहीं देंगे इसका परिणा इनको भूगतना पड़ेगा तो लोग जी आपका क्या कुछ कहना है को बीजेपी लगातार हमला वर है बीजेपी का साफ तौर पर कहना है कि प्री प्लानदा सोची समझी साथ ती जो आज देखने को मिली देखिए आप ये बताइए मेरे साथ ही बोल रहा है कि वो बंदक नहीं है बंदक नहीं है तो आप उनको यहां पर भौपाल क्यों नहीं लेके आते सदन में उपसित क्यों नहीं करते उनके 16 लोगों के इसी पे हमें फिल्टाब निल कियें आपके 16 लोग आजी कंग्रेस तो मुझायक है बंदक नहीं बनाया गया है तो यहां पर आएं और आपके बिलाएं आपके पार्टा नहीं के लोग वहां पर इंके श्रीवास्ताफ जी पहले आपको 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 पूरा-पूरा समय दिया गया था एक बार तिर लोग जी की भी बात सुनली जाए उसके बार आपके बास में दुबारा होंगे चर्चा को आगे बढ़ाने के लिए कि श्रीवास्ताफ जी नई सुनिए पूरी बात होने दीजी मरी आज बैंगलोर के अंदर अर्विन भदो विदायक यह तो कांग्रेस के हैं जो भी विदायक CRPF की सुरक्षा चाहेगा उसको मिलेगी और हम पूरी सुरक्षा देने के लिए तैयार हैं तो उस परिस्ति के बाद भी जबरदस्ति उनको वाँ पर रोके रखना यह कौन सी नितिकता है यह तो आप समझ लेगे हैं जब से सता से यह बार्तियंता पाटी गई है तो यह मचली की तरह से तडफ रहे हैं तो इस प्रकार से जब इमैन से जाना चाहूंगा कि अगर यह सुरक्षित थे तो इनके वी बारतियंता पाटी की विदायक गुणगाउं क्यों भेजेगे उनके मोबाइल क्यों रखेगे आज का आज से दस विदायक बारती अंता पाकिट के कांग्रेस को सपोर्ट करने के लिए तयार है कांग्रेस के पक्षमें मजदान करने के लिए तयार है क्यों उनके ये मोबाइल चील लेते हैं तो अपनी अप बार-बार अपना बहुमत साबित किया हे जब भी यहां पर आ जाएंगे और हम जो अपना सदन के अंदर अपना बहूमत साबित कर देंगे दूसरी और जो हमारे पाठक जी नहीं का कि कि अगर गवर्नर लिखता भी है तो उसके ओपर सदन विचार करता है जब सदन में आई बात वो उसके उपर विचार नहीं हुआ उनके ये बाद्यकारी नहीं है सदन और विजादबादश की जो वो कहेंगे उसको ही किया जाए तो उस प्रकार से इस समय जो कांग्रेस की अपना बहुमत है उसके पास है और सरकार पूर्ण रूप से बहुमत में है इस्तिर है इसको भारती अंता पार्टी जो इन्होंने घपले घोटा लेकिये हैं दूसरे जो माफिया इनके राज़ी में बन पे हैं उनका ब्रेश्टा का पैसा लेकर कांग्रेस के विदायकों को खरीदना चाहते हैं लेकिन कांग्रेस के विदायक अपने इस्तान पर मजबूत ही से बिलकुल तुर लोग जी के कि श्रीवास्तर जी लगदार कांग्रेस आरोप आप पर भी मढ रही है कि अगर उन्हें बंधक बनाकर रखा गय तो वो सामने क्यों नहीं आकर बोलते हैं क्यों वीडियो जारी किया जाता है उनका आप सुनिये अरितुजी अब बंधत नहीं है यह ब्रकुल पैय है ठीक है उन्होंने यह देखा कि हम आ रहे हैं लेकिन हमें मध्यपरदेश की पुनिस पर भरोसा नहीं है अब किसको कराने है केंदिर शुरक्षा कौन देवा केके श्रीवास तब लेकिन कॉंग्रस में यह आरोप लगाया जुसमें विजब कल वीडियो जारी हुआ तो वीडियो में इमर्ती देवी को पहले पढ़ाया लिखाया उसके बाद उनने बयान दिया मैं यहाँ आपका जवाब नहीं दूँगी मैं आपसे सवाल पूछूँगी आप फिलाल यह बताईए जब वीडियो चाहरी हुआ तो पॉंग्रस में आप पर आरोप लगाया था कि इमर्ती देवी आप बाकी विडायकों को पहले लिखा पड़ी की गई है उसके बाद उनके वीडियो रिकॉर्ड किये गए है आप जबाद यह नहीं हो हमारे प्रती लेकिन जो मिष्ट्यर वो पॉंग्रेस की तरफ से बैठी है वो तो जबाब दे सकते है कि केंदरी सु कि जो भी विडायक वो तो हमारे कांग्रेस के विडायक हैं जो भी विडायक सियाथ की तरुछा चाते हैं केके श्रीवास्तर जी आपको पूरा-पूरा समय दिया गया था वो उनने के लिए एक बार तुलट जीके बात सुनी जाए केके श्रीवास्तर जी अगर कॉंग्रेस के विडायकों को बंधक बनाकर बैंगलोर में नहीं रखा गया है तो उन्हें भूपाल क्यों नहीं लाया जा रहा लगातार क्यों उस तरह की खबरे सामने आ रही है जो सिद्या समर्था के वो पूपाल नहीं आएगे गरेंटी ने लिखित में दे दिया और कोंजी गरेंटी होती है के जिम आपको या रोगना चाओंगी तरनोग जिम आपी के पास आना चाओंगी एक खबरे ये भी आ रही है कि पूर सियम शिवराद सिंग चौहान ने सुप्रीम कोट पे याच्रिका दायर किया फ्लोटेस्ट की मांग को लेकर केके श्री वास्तफजी पूर सियम शिवराद सिंग चौहान की तरफ से याच्रिका दायर की जा चुके फ्लोटेस्ट की मांग को लेकर वी जानकारी मेरे अब आगे क्या करएगी बीजयुई आगे याच्रिकें की अगली रणनितियों के अगला largest शरप सिल कर लेक्र 2 इकान करने कर देखिकत करें सुप्रीम कोट उत्वले घर्ट मांग मुंसित अन्र फ्लोटाइफ पूर सुल थेफिक आज़े क्या कुछ रहेंगे अब आगे अगर क्योंकि BJP ने याची का दायर कर दी सुप्रीम कोड में लेकिन अब कॉंग्रिस क्या कुछ करेंगे क्योंकि BJP लगाता है फ्लोट इस्ट की मांग कर रहे हैं देखिए हम फ्रोट रेश्ट करवाने के लिए तयार हैं लेकिन उसके लिए परिस्थितिया बनाना होंगी जो हमारे कांग्रेस के विदायक बैंगलोर के अंदर बंदक बनाये हुए हैं उनको गोपाल लेकर आए अगर जो भी उसमें इस्तिपा देना चाहता है मानने हमारे लेकिन किसी का आप देखोगे जिन लोगों के 16 लोगों के इस्तिपे दिखे गए हैं एक ही भाषा एक ही जाय थे और यह जारी वह तो उसमें सभी की भाषा सेम ही थी कि कमलात्सर कार्जी खत्रा है एक और कहा जाता है कि उसके अंदर जो हस्ताक्षर किये जाते हैं वो काली पेंसे हस्ताक्षर है उससे साफ जाए है कि वो पुरा ठकी वड़ा किया गया है और कांग्रेश पर यह थे अस्तिप करना चाहते हैं केके शुवी वास्तफजी जो विधायक 14-15 महीने तक कॉंग्रेश की सरकार में रहे कमलात्सरकार में रहे उन्हीं किस बात का डर लगातार सतारा होगा जो अब हर पूर सारे के सारे 22 वधायक जो बैंकलोर में ठहरे हुए वो लगातार कमलात्सरकार से जान का खत्रा बता जो जो छे विधायकों के इस्ती पे मन्जूर कर जिये गए हैं उनको विधानसमानी विधानसबा अद्यक्ष ने दो बार अपने पास आने का मुकादिया उनके पास सुचना बेजी गई लेकिन वो उपसित नहीं हुए उसके बाव बावजूद उन्होंने वीडियो बेच कर तो टीवी चेनल वे मीडिया के माद्यम से ये कहा कि हमें सरकार में नहीं रहना हैं उसी आधार पर हमारे मानिय बार पर द्रिवी करते हैं और लेकर ने पर बावज़ दन पार खब्सक्रा पराल झार तो बाकी विदायकों को भौपाल को नहीं लाया जारा सवाल दो यह रहा है पर वारती अंता पार्ट में इसे क्यों नहीं कर रहे हैं। लेकिन उन विधायकों को भुपाल लानी भी उन्हें दिक्कत हैं। लेकिन मैंने मानता कि अगर कोई विधायक बंदक होता तो उसके उनके सारे परिवार हैं। इसका मतलब यह कि उनका कॉंग्रेस से बहुत हुआ है। तो इस सचाई को स्विकार करना चाहिए। देखिए हमारे मानिये दो विधायकों के परिवार कर किया जाएगा। अब इन छे में नहीं कहा है। इसी बात कर तो इन छे में कहां विधायक के पास जागर कहा। शे मंत्यों के स्तीफे तो मन्सूर कर दी गहें। लेकिन उन बाकी विधायकों को भॉपाल को नहीं लाया जा रहा सवाल दो यह है। कांगरिस का कहना है कि पैंग नोग में चूनके विधायक है उन्हें बंधक बनाकर रखा गया लेकिन बीजयपी साफ तब पर इससे नकार रही है लेकिन उन विधायकों को भुपाल लानी भी उन्हें दिक्कत है और वो कमलाद सरकार से ज्रान का खत्रा बता रहा है देखिए ऐसा है कि फ्लोर टेस्ट के लिए तो आवश्चक काम करना चाहिए जो भी है और जो विधायक हैं उनको भी लाना चाहिए क्योंकि विधायकों के वज़े बगर फ्लोर टेस्ट नहीं हो सकता लेकिन वो कानून का उलंगन भी नहीं है वैसे ये अच्छा होता कि बीजेपी अपने 16 विधायकों को जो मतलब जो विधायक का समर्थन कर रहे हैं कॉंगरेस के उनको लाना चाहिए और आखिरकार 26 को तो उनको लाना ही होगा आप कब तक उनको रोक कर रख सकते हैं लेकिन मैंने मानता कि अगर कोई विधायक बंदक होता तो उसके उनके सारे परिवार हैं वो एफायार कर सकत इसका मतलब यह है कि उनका कॉंग्रेस से वह भंग हुआ है तो इस सच्चाई को स्विकार करना चाहिए से अगे रहे हैं और मझोड़ प्रच सबस्त्रकार को विष्वासर और